आंध्र प्रदेश के तटीय जिले विशाखापट्टनम में बच्चा चोरों के सक्रिय होने की अफवाह को लेकर परिजनों में भय का माहौल है। लोगों में अफवाह और डर का माहौल इस कदर हावी है कि बीते 24 घंटे के अंदर बच्चा चोर होने के संदेह में 12 लोगों पर भीड़ ने हमला कर उनकी बुरी तरह पिटाई कर दी। भीड़ के हमले में अब तक एक व्यक्ति की मौत भी हो चुकी है। विशाखापट्टनम में बीते कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर ऐसे संदेश तेजी से प्रसारित हो रहे हैं, जिनमें इलाके में बच्चा चोर गिरोह के सक्रिय होने की बात कही जा रही है। पुलिस ने लोगों से इस तरह की अफवाहों पर विश्वास न करने की अपील भी की है। इसके बावजूद व्हाट्सएप पर यह संदेश अभी भी तेजी से फैल रहा है। विशाखापट्टनम के पुलिस कमिश्नर टी योगानंद ने लोगों से अपील की है कि व्हाट्सएप पर विशाखापट्टनम और आसपास बच्चा चोर गैंग के सक्रिय होने की अफवाह फैलाई जा रही है। इस तरह की अफवाहों पर विश्वास कर लोग बच्चा चोर के शक में संदिग्ध व्यक्तियों पर हमले कर रहे हैं। लोगों से अपील है कि वे कानून अपने हाथ में न लें। पुलिस कमिश्नर ने बताया कि बच्चा चोर के संदेह में भीड़ द्वारा की गई पिटाई में एक व्यक्ति की मौत की खबर है, जबकि पांच अन्य घायल हो गए हैं। पांचों घायलों को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। जिले के वन टाउन पुलिस थाना इलाके में एक गैर तेलुगु भाषी भिखारी को बचा चोर होने के संदेह में बुरी तरह पीटा गया। भीड़ ने निर्दोष भिखारी को निर्वस्त्र कर दिया और पीट पीट कर उसकी हत्या कर दी। पुलिस अब तक मृत भिखारी की पहचान नहीं कर सकी है, हालांकि उसकी हत्या के आरोप में तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं काचारपालेम इलाके में बेवती बेगम को भीड़ ने बचा चोर होने के संदेह में निर्ममतापूर्वक मारा पीटा। पीड़िता के बैग से लोगों को एक दशमलव सात पाँच लाख रुपए मिले, जिससे लोगों को संदेह हुआ। यह पीड़िता भी गैर तेलुगु भाषी है। वहीं पुलिस कमिश्नर का कहना है कि शहर में बीते पंद्रह दिन में कहीं से किसी बच्चे के लापता होने या किडनैप होने की कोई रिपोर्ट नहीं है। साथ ही उन्होंने कानून हाथ में लेने वालों को सख्त कार्रवाई की चेतावनी भी दी है।